अभी हम वारिसलीगंज के ब्रिज पर मौजूद हैं और देख सकते हैं कि नन्हा सा बालक है जिसका उम्र जो है लगभग 10 से 12 साल होगा। हाथ में जो है एक डिब्बा लिए हुए है और इस उम्र में जो है इस टाइम में इसको स्कूल में रहना चाहिए था, लेकिन ये ब्रिज पर क्या कर रहा है सारी बात जो है हम इसे जानने का प्रयास करते हैं। क्या नाम हो तुम्हारा?
गोलू कुमार।
उल्लू।
गोलू।
गोलू, हमको लगा उल्लू बोल रहा है। ये डिब्बा में क्या करता है तू?
तेल आने जा रहे हैं।
कौन सा तेल?
डीजल।
पहले
कुट्टी कटेगा।
कुट्टी कटेगा, मैंने खेती किसानी के लिए हो।
हाँ।
स्कूल नहीं जाता है?
हाँ जाते हैं।
कै बजे जाता है?
नौ बजे।
कै बजे है अभी?
लगता है दस से ग्यारह।
दस ग्यारह तो नौ कखने बजेगा?
आज नहीं बोले मम्मी जाने के लिए।
अच्छा, आज मम्मी नहीं बोली है, मेरे घर में काम था, है ना? कितने भाई हो तुम?
दो भाई।
दो भाई, बड़ा भाई है छोटा भाई तुम?
छोटा।
छोटा। बड़ा वाला क्या करते हैं?
पढ़ने जाता है।
पढ़ने जाते हैं। कौन सा स्कूल में?
Sunrise English public school.
तुम कौन स्कूल में जाते हो?
Sunrise English public school.
दोनों स्कूल में जाते हो? तो महीना में कितने दिन जो है काम करता है तुम घर पर?
बस ज़्यादा नहीं।
मैंने दो चार पाँच दिन?
नहीं।
तो
ऐसी एक आध दिन।
एक आध दिन में छुट्टी मार देता है ना? कौन क्लास में पढ़ता है?
फोर में।
फोर में। इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हो?
हाँ।
मैं पढ़ता हूँ का ट्रांसलेशन क्या होगा?
मैं पढ़ता हूँ डालेसन।
हाँ, फोर में पढ़ते हो, इंग्लिश में जो है आ, पापा जी क्या करते हैं तुम्हारा?
काम करते हैं।
कौन सा काम?
बोरा ढोते हैं।
बोरा ढोते हैं। बताओ, पापा जी बोरा ढोते हैं, कहीं ना कहीं पापा पढ़े लिखे रहते तुमको हिसाब लेते ना क्या पढ़ता है नहीं पढ़ता है। फोर क्लास में पढ़ते हो, मैं पढ़ता हूँ का ट्रांसलेशन नहीं जानते हो। अच्छा, संज्ञा किसे कहते हैं?
नाउन के।
नाउन मैंने संज्ञा होता है ना बउआ, नाउन का स्पेलिंग तुम बता रहे हो। तुमसे इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हो इसलिए हम तुमको इंग्लिश का ट्रांसलेशन पूछे, मैं पढ़ता हूँ। हिंदी में भी बताता कि संज्ञा किसे कहते हैं, तो ये भी नहीं तुम जानते हो। अच्छा, नाम क्या है तुम्हारा? गोलू। वृत्त का परिधि क्या होता है बुआ?
ऐसा मुझे पता नहीं है।
कौन सा क्या चीज़ जानते हो फोर में, क्या पढ़ते हो तुम? ये ट्रांसलेशन नहीं पढ़ते हो, हिंदी नहीं पढ़ते हो, संस्कृत पढ़ते हो? संस्कृत नहीं पढ़ते हो, साइंस पढ़ते हो?
नहीं।
तो क्या पढ़ते हो वहाँ, मतलब क्या क्या मतलब करने जाते हो? केवल ये आ, कुछ करने जाते हो? हाँ, केवल खेलने के लिए जाते हो?
नहीं।
तो क्या करते हो बउआ?
पढ़ते हैं।
फोर में पढ़ते हो, कौन सा विषय पढ़ते हो? मतलब मैथ पढ़ते हो, साइंस पढ़ते हो, क्या पढ़ते हो?
है हिंदी में इसमें कुछ नहीं बोला, इसमें कुछ नहीं है खाली।
तो मतलब क्या पढ़ाया जाता है? कौन सा स्कूल बताया?
Sunrise English public sunrise.
संत Sunrise कहाँ पर है?
यहाँ पर है कोई टोला।
अच्छा, सनराइज इंग्लिश पब्लिक स्कूल में पढ़ता है बचवा और फोर क्लास में पढ़ता है और ना हिंदी जानता है, ना इंग्लिश जानता है, ना संस्कृत जानता है। अच्छा, टोमेटो का स्पेलिंग बताओ तो बउआ।
टी टमाटो का।
हाँ हाँ।
T O M A T O tomato में टमाटर।
एलिफेंट का बोलो तो।
E L E P H A N T elephant में साथी।
अच्छा, यही सब जो पढ़ते हो केवल, उसके अलावा नहीं पढ़ते हो कोई ज़्यादा?
नहीं, अभी नहीं पढ़ते हैं।
तो कब पढ़ते हो? कितने नौ, तुम बताओ, नौ बजे स्कूल जाते हो, ग्यारह बज गया है, हम पूछे नौ कब बजेगा तो बोले आज नहीं जाएंगे पढ़ने के लिए। हाथ में डिवाइस से काम चलेगा बउआ? पढ़ाई लिखाई सब कुछ होता है ना। फोर क्लास में पढ़ते हो, बताओ अब तक जो है कुछ जानते नहीं हो, तो बाप जो है कैसे बोरा ढो के पैसा कमाते होंगे, तुम इसका आभास करते हो? तुम आभास करता तो मन से नहीं पढ़ता।
हाँ।
बताओ अभी जो है ब्रिज पर क्या कर रहा था तुम?
तेल जा रहे थे लाने।
तेल लाने के लिए जा रहे थे, तो जा रहे हो ना?
हाँ।
कितने बजे जाओगे, कितने बजे आओगे?
तेल भराए आ जाएंगे।
तेल टंकी पर से लाने के लिए जा रहे हो, ये बस ये डिब्बा में दिन भर अपना कुट्टी काटेगा, फिर रात के खेलेगा, सो जाएगा, यही ना?
नहीं, हम नहीं काटेंगे।
तो, तो पढ़ता क्या है नहीं तुम ये बताओ, नहीं पढ़ेगा तो पप्पा मैया पैसा काल बर्बाद करता है तुम।
मेरे हम पढ़ल जाएंगे नहीं।
मैं पढ़ता हूँ का तुम नहीं जानते हो, मैं खाता हूँ का नहीं जानते हो, कोई पढ़ता है? तुम्हारा नाम गोलू है ना? मेरा नाम गोलू है, इसका क्या होगा ट्रांसलेशन?
क्या?
मेरा नाम गोलू है।
I am, I am, मेरा नाम गोलू, माई Is Golu,
हाँ। My is Golu, my is Golu होता है।
my was, my was Golu.
हाँ? माई बाज Golu. Sunrise English public school में बचवा पढ़ता है। सोचिए कि क्या पढ़ाते हैं आप मास्टर साहब। वारिसलीगंज में भी मौजूद हैं ब्रिज पर, और बचवा को पूछे कि बताइए कि मेरा नाम गोलू है, इसका इंग्लिश में बताओ। कभी कहता है माई इज गोलू, कभी कहता है माई बाज गोलू। तो बताइए क्या पढ़ाते हैं। शर्म है ऐसे ऐसे private school पर जो, जो बेचारा जो है मान के चलिए इनका पिताजी जो है बोरा ढोते हैं, घर में इंटरव्यू बचवा को नहीं लेता होगा कि क्या पढ़ता है तुम, दिन भर क्या पढ़ते हो नहीं पढ़ते हो। तो आप समझ सकते हैं कि private school में जो है किस तरह तरीके से जो है लूट मचाया जाता है। समझ सकते हैं कि प्राइवेट स्कूलों में किस तरीके से जो है गार्जियन को ठगा जाता है। ठीक है बउआ, तुम जाओ, तुम जाओ अपना तेल लेने के लिए जाओ, लेकिन पढ़ाई पर ध्यान देना है ना। देख सकते हैं भैया, हम इनसे भी कुछ जानेंगे। फोर क्लास का बच्चा था और आपके सामने देख सकते हैं उनका जो इंटरव्यू हम ले रहे थे, है ना। मैं पढ़ता हूँ नहीं जानता है, प्राइवेट स्कूल में पढ़ता है, उसका जो है महीना का चार्ज होगा, पापा जी उनके बोरा ढोते हैं। कैसे क्या जो है हमारे देश का भविष्य जो बर्बाद होते जा रहा है। प्राइवेट स्कूल जो है लूट रहा है, सरकारी स्कूल में मास्टर जो है ऐसे भेज दिए जाते हैं जिनको खुद कुछ नहीं आता है। कैसे हमारे देश के बच्चे पढ़ेंगे? नेता और लीडर के जो बच्चे होते हैं वो तो बड़े बड़े स्कूल में चल जाते हैं जहाँ जो सारी सुविधाएं जो है उपलब्ध होती है, लेकिन गरीब के जो बच्चे होते हैं जिनके जो है पिता बोरा ढोते हैं, जिनकी माता जो है गृहिणी है, उनके बच्चों के साथ जो है कितना जो है ये भविष्य बर्बाद हो रहा है, उनके साथ क्या खिलवाड़ हो रहा होगा, ये तो आप तो आपके सामने देख ही रहे होंगे। आप एक नवयुवक हैं, क्या कहेंगे इन, इन बच्चों के लिए आप?
देखिए, हम अपना आँख से देखे, आप पूछे इस लड़का को कुछ भी नहीं बताया।
हाँ, हाँ,
और जितना प्राइवेट स्कूल है, बड़ा बड़ा नाम खाली है, इसमें पैसा लूटा जाता है गरीब गुरबा को, इसको गार्जियन से बरगला कर पैसा लिया जाता है। जीरो बटा जीरो ही बच्चा था। आप दस सवाल किए, इसमें एक भी सवाल का ही जवाब नहीं दिया। इस हम कहना चाहते हैं सरकार को, जितना प्राइवेट स्कूल है इसको बंद करा दिया जाए। इसमें खाली अमीर आदमी का बेटा पढ़ता है, अमीर आदमी पढ़ल रहता है तो इस पर ध्यान दिया जाता है, और गरीब का इसमें एडमिशन ले लेगा, पैसा हर महीना चाहिए। ये बच्चा आपको पढ़ रहा है कि खेल रहा है कि पढ़ेगा कि नहीं पढ़ेगा, इस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं है।
वो बचवा जो बता रहा था कि हमारा बाबूजी बोरा ढोते हैं, बताइए दिन भर जो है बोरा ढो के आएंगे, संझिया में खाएंगे पिएंगे, थकल कर सो जाएंगे। वो कभी पूछबो नहीं करेंगे बेटा तुम क्या पढ़ते हो नहीं पढ़ते हो। यदि पूछते गार्जियन, यदि पढ़े लिखे होते, टाइट रहते, तो बचवा को डेली पूछते कि बउआ तुम क्या पढ़ते हो, स्कूल में जो तुम्हें क्या सिखाया जाता है, सारा जो अपना कॉपी निकालो, कुछ हिसाब लेते, कुछ जो सारी चीज़ों से पूछते। हम उसको पूछे संस्कृत जानते हो नहीं, हिंदी जानते हो नहीं, यानी साइंस जानते हो नहीं, कोई भी सब्जेक्ट में कुछ भी नहीं जान रहा, जो कि हम बच्चे लेवल का क्वेश्चन पूछ रहे थे, कोई बड़े लेवल का क्वेश्चन नहीं पूछ रहे थे, है ना।
तो सनराइज पब्लिक स्कूल में बचवा पढ़ता है और स्कूल के मास्टर साहब उसको क्या पढ़ाते हैं, खाली पैसा ऐंठते हैं कि क्या करते हैं, वो तो आप जो है वीडियो के माध्यम से समझ रहे हैं।
Private school जो जितना है सर, आपको हम बता देते हैं, सब बिजनेस बना दिया।
हाँ, हाँ, हाँ। बिजनेस बना लिया है,
ये अपना बिल्डिंग चमका लेगा, मास्टर रखेगा कितना, तीन हजार से दस हजार तक, आपसे हर महीना पाँच हजार लेगा।
चमका लेगा।
आज एक हॉस्टल चार्ज पंद्रह से बीस हजार रुपया है बढ़िया स्कूल में। आप बताइए कि बिजनेस है, पढ़ाई कहाँ हो रहा है प्राइवेट स्कूल में?
सही बात, सही बात।
पढ़ाई नहीं हो रहा है, एक बिजनेस हो गया, एक जरिया हो गया। सबसे बढ़िया बिजनेस है तो प्राइवेट स्कूल आप खोल दीजिए, इससे बढ़िया आपको बिजनेस नहीं मिलेगा पूरे भारत में। बढ़िया बढ़िया यूनिवर्सिटी देखिए, बढ़िया बढ़िया स्कूल देखिए, सब प्राइवेट संस्था खोल दिया है, सब प्राइवेट स्कूल में।
इसका जिम्मेदार कौन है जो बताइए?
सरकार है, सरकार को हम कहेंगे जो इतना प्राइवेट संस्था इसको बंद किया जाए।
सरकार। सरकार को आप क्या कहेंगे?
आप सरकारी में भी सब शिक्षक को बीपीएससी बहाल कर रहे हैं, सब जाएगा बीपीएससी, गरीब हो या अमीर हो, सब जाएगा इसमें।
सही बात, सही बात। और, और जब तक, जब तक जो है नेताओं के बच्चे, पदाधिकारी के बच्चे सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ेंगे, सरकारी स्कूल की स्थिति नहीं सुधरेगी। बहुत बड़ी बात भैया बोले कि जितने भी प्राइवेट स्कूल है उनको बंद कर दिया जाए, क्योंकि आप जो है बीपीएससी लेवल के भी, जो है शिक्षक को बहाली कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उनके पढ़ाने का तजुर्बा कुछ अलग होता होगा, उनका नॉलेज जो है कुछ अलग होता होगा, लेकिन इसके बावजूद प्राइवेट स्कूल में जाकर इन बच्चों का जो भविष्य बर्बाद हो रहा है, इनके गार्जियन के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है, पैसे को ऐंठा जा रहा है, तो आखिर इसका जिम्मेदार कौन है? सरकार को जो है इस पर विचार विमर्श करनी चाहिए और इस पर जो है बहुत ही जल्द कार्रवाई होनी चाहिए।
देखिए, हम बताना चाहते हैं, एक विधायक का बेटा हो, संसद का बेटा हो, मंत्री का बेटा हो, एक गरीब का बेटा हो, सबका शिक्षा एक होता है। इस पर हम कहना चाहते हैं कि बीपीएससी से आप बिहार में टीचर भर्ती ले रहे हैं, आप प्राइवेट स्कूल में क्यों पढ़ाना चाहते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल
जब आप बहाली ले रहे हैं बीपीएससी से, सब कुछ सरकार की लाभ ले रहा है टीचर लोग, तो सब लोग गरीब हो, अमीर हो, धनवान हो, बुद्धिमान हो, सब सरकारी स्कूल में भेजा जाए। और सरकार से एक रिक्वेस्ट है कि प्राइवेट स्कूल को सरकारी संस्था से जोड़ा जाता है और जहाँ जो प्राइवेट एक संस्था खुला है यहाँ लूटा जाता है, बहुत लूटा जाता है।
बिल्कुल। चलिए वीडियो जो है काफ़ी लंबा, हाँ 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 हाँ,
एक किताब कॉपी सब सब आप, आप स्कूल का ड्रेस लीजिएगा तो ये स्कूल के मार्फत से लीजिएगा, एक कलम लीजिएगा ये स्कूल का बिजनेस बना दिया, सब स्कूल में परसेंटेज जाता है।
यानी बिजनेस बना देता है।
इससे गरीब गुरबा को बेटा नहीं पढ़ पाता है, इसको बंद किया जाए, प्राइवेट संस्था को बंद किया जाए, सरकारी में सब गरीब हो अमीर हो सब इसी में जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बड़ी बात बोल रहे हैं और वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो जाएगा, लेकिन जिस तरीके से बचवा का ज्ञान था, उसका नॉलेज जो है हम आपके इस वीडियो के सामने रख रहे थे, तो आप लोग भी बिल्कुल समझदार हैं, इस चीज़ों को समझ सकते हैं। आप लोग इस वीडियो को दबाकर शेयर करिएगा ताकि इस वीडियो से जो है सभी लोग सीखे कुछ।
वीडियो सब देखिए, सब गरीब होते हैं, सब अमीर होते हैं, ये जो सच्चाई बोलना चाहिए, आवाज उठाना चाहिए। आप जहाँ भी देखिएगा सब प्राइवेट स्कूल बिजनेस बना दिया है।
बिल्कुल बिल्कुल
आप बीपीएससी का स्टूडेंट है, आप बीपीएससी टीचर भर्ती कर रहे हैं, आप यहाँ भेजिए ना, इससे बढ़िया आपको नहीं बढ़ाएगा प्राइवेट में, आपको हम बता देते हैं।
बिल्कुल लोगों की जो है मानसिकता हो गई है कि सरकारी स्कूल में जो है पढ़ाई बढ़िया से नहीं होता है, लेकिन जैसे ही जो है बीपीएससी के शिक्षक सारे आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं इनके अंदर जो पढ़ाने का तजुर्बा है वो काफ़ी अलग है।
बस यहाँ।
तो आप लोग जो है बच्चों को सरकारी स्कूल में निसंकोच होकर भेजिए, यहाँ जो है बेहतर शिक्षा मिलेगी। प्राइवेट स्कूल में किस तरीके से शिक्षा दिया जाता है आप लोग जो है वीडियो के माध्यम से समझ ही गए होंगे। बाकी सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, जय हिंद।